नमस्कार दोस्तों, बच्चे ऑडियो वीडियो क्लियर, आवाज आ रही है सभी लोगों को? ऑल गुड, ऑल वेल, ठीक है सब कुछ? चलो तो बच्चे चीटिंग का जहाँ तक कॉन्सेप्ट है जिसको हम कवर कर रहे थे अपने लास्ट सेशन के अंदर, जहाँ पर हमने सेक्शन 415, उसका पनिशमेंट 417, 416 और उसका पनिशमेंट 419 कवर कर लिया था। Normal cheating, cheating by personation, ये हमने कवर कर लिया है सोफा। अब बच्चे केवल और केवल हमारे दो सेक्शंस बचते हैं जहाँ तक चीटिंग की बात है। पहला है 418 और दूसरा है 420। काफी पॉपुलर है, आप सभी ने सुना होगा 420, तो उसको भी अभी पढ़ेंगे हम लोग। पहले पढ़ते हैं 418 को। वैसे तो बच्चे ये दोनों ही सेक्शंस हैं, पर्टिकुलर सर्कमस्टांसेस हैं। देखो कॉन्सेप्ट अब आप समझ ही गए होगे, इतनी तो आपको हैबिट हो ही गई होगी कि कॉन्सेप्ट तो वही रहने वाला है जो 415 के अंदर हमने पढ़ा है कि चीटिंग होता क्या है। यहाँ पे बस क्या होगा कि कुछ एडिशनल फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस जुड़ेंगे जिसकी वजह से वो अपराध एक बड़ा अपराध बनेगा। क्योंकि नॉर्मली तो हमने देखा ना चीटिंग 417 के अंदर क्या ही उसकी पनिशमेंट है, क्या उसकी पनिशमेंट है भाई कि एक साल तक या फिर फाइन या फिर दोनों। फिर हमने देखा कि पर्सोनेशन में थोड़ा सा उसमें दम आ रही थी 419 के अंदर, उस पर हमने 3 साल तक का इम्प्रिजनमेंट कर दिया, या फिर फाइन या फिर दोनों। अब देखना इसी तरीके से सिचुएशन कंपैरेटिवली सीरियस होगी। तो आओ 418 पढ़ते हैं। देखो 418 सबसे सिंपल सेक्शंस में से है। अभी तक वैसे आपको फील हुआ होगा कि थोड़ा सा देखो बच्चे, चीटिंग का एक ऐसा चैप्टर है, अगर आपको कभी भी लगे ना कि हर एक जो बात लिखी है वो मेरे को समझ में नहीं आ रही, तो आप समझ जाना कि आप अकेले नहीं हो। मेरा बिलीफ है कि ये जिस तरीके से ड्राफ्ट किए हैं ना सेक्शन 415 से लेके 420 तक, यहाँ पे ड्राफ्टिंग बहुत अच्छी नहीं है, काफी ओवरलैप्स हैं, काफी कंफ्यूजन हैं जिनके क्लैरिफिकेशंस नहीं दिए गए हैं। तो मुझे मतलब जितना अच्छे तरीके से मैं कल ही तारीफ कर रहा था कि स्टोलन प्रॉपर्टी का जो चैप्टर है कितने अच्छे तरीके से ड्राफ्ट किया है, पहले आपने डेफिनेशन दी है फिर अपराध समझाया है, उतना ही बेड़ा गर्क इन्होंने चीटिंग में किया है। ठीक है, तो आपको खुद भी पढ़ोगे ना तो ऐसा फील होगा, तो परेशान मत होना। तभी मैं आपको आज जो मेरा थोड़ा सा अप्रोच है वो डिफरेंट है कि मैं अपनी तरफ से कई बातें आपको कह रहा हूं, क्योंकि वही बातें अगर आप याद रख लोगे ना तो इतना काफी होगा। ठीक है, वही आप यहाँ पे भी करो। अब देखो सेक्शन 418 में क्या हो रहा है। सेक्शन 418 में चीटिंग ही होगी। अब आपको पता है कि हर जगह चीटिंग ही होने वाली है। यहाँ पे भी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के साथ चीटिंग ही कर रहा है, और जब मैं बोलता हूँ बच्चे चीटिंग कर रहा है, व्हाट डज इट मीन कि उन दो सिचुएशंस मैंने उन दो सिचुएशंस में से जो मैंने आपको बताई थी, या तो ये ये वाला काम हो रहा है प्रॉपर्टी से रिलेटेड, या फिर ये वाला काम हो रहा है, ठीक है। तो 418 के भी अंदर या तो ये वाली सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही होंगी या फिर ये वाली सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी हो रही होंगी। फिर अलग क्या है? ये तो 415 में भी हो रहा था, फिर अलग क्या है 418 में? बताता हूँ क्या अलग है। यहाँ पे ये जो बंदा है जो चीटिंग कर रहा है, वो इस नॉलेज के साथ कर रहा है, इस ज्ञान के साथ कर रहा है कि उसकी इस चीटिंग की वजह से हो सकता है, हो सकता है कि रॉन्गफुल लॉस होगा। पर रॉन्गफुल लॉस तो नॉर्मल सिचुएशंस में भी हो रहा था जब हम खासकर डिसऑनेस्टली वाली परिस्थिति ले रहे थे। यहाँ पर, यहाँ पे होना जरूरी नहीं था, पर यहाँ पर तो हो ही रहा था। तो फिर यहाँ पे क्या अलग है? अलग है, पेशेंस रखो। यहाँ पे नॉलेज है कि रॉन्गफुल लॉस हो सकता है, पर जो रॉन्गफुल लॉस होगा चीटिंग की वजह से, वो एक ऐसे व्यक्ति का होगा जिसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना इस व्यक्ति की ज़िम्मेदारी है जो चीटिंग कर रहा है खुद। और ये जो ज़िम्मेदारी है इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने वाली, ये जो बाउंडेशन है, ये या तो किसी कानून के माध्यम से आ सकती है या फिर किसी लीगल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से आ सकती है। तो मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसकी कानूनी रूप से या कॉन्ट्रैक्चुअल रूप से ज़िम्मेदारी थी किसी व्यक्ति का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करने की किसी ट्रांजैक्शन के रिलेशनशिप में, उसी व्यक्ति ने चीटिंग की है। मतलब जिसकी ज़िम्मेदारी थी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना, ध्यान रखना, उसी ने पीठ में छुरा भोंका है। और ऐसी परिस्थितियों में ऐसा किया है उसने, इस ज्ञान के साथ किया है कि रॉन्गफुल लॉस हो सकता, उसे पता था जब वो चीटिंग कर रहा था, उसे पता था कि उस चीटिंग का इंपैक्ट उसी व्यक्ति पे पड़ेगा, उसका रॉन्गफुल लॉस होगा, जिसका इंटरेस्ट प्रोटेक्ट करना उसकी ज़िम्मेदारी है। तो ऐसी सिचुएशन ऑब्वियसली देखो बच्चे, आप खुद ही समझो, अलग है ना 418 क्यों है अलग है? यहाँ पे ज्यादा सजा मिलनी चाहिए ना, क्यों मिलनी चाहिए? क्योंकि आपने जिस पे भरोसा किया, अरे भाई जिसकी ज़िम्मेदारी थी आपको प्रोटेक्ट करने की, वही चीटिंग कर गया, वही आपको रॉन्गफुल लॉस कर गया जानते हुए। तो ऐसी परिस्थिति में ऐसे व्यक्ति को इम्प्रिजनमेंट हो सकता है, रिगरस या सिंपल, जो देखो आप तीन साल तक का हो सकता है। नॉर्मल में क्या था 417 के अंदर, अगर कोई आम आदमी करता किसी दूसरे आम आदमी के साथ तो कौन सा होता, एक साल तक की होती। यहाँ पे तीन साल तक की सजा है, या फिर फाइन या फिर दोनों। It can be either up to three years और अप टू और केवल फाइन या फिर दोनों।
तो यहाँ पे कुछ भी नहीं बदला बच्चे। जो चीटिंग 415 के अंदर हो रही थी इस माध्यम से या इस माध्यम से, वही चीटिंग यहाँ पे हो रही है। बस इन दो लोगों के बीच में, चीटिंग करने वाले के बीच में और जिसके साथ चीटिंग हो रही है उसके बीच में एक ऐसा रिश्ता है कि चीटिंग करने वाला व्यक्ति कानूनी रूप से या कॉन्ट्रेक्चुअल रूप से बाध्य है इस दूसरे व्यक्ति के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए। और ऐसी सिचुएशन में, ऐसी बाध्यता होने के बावजूद फिर भी ये चीटिंग कर रहा है। और केवल चीटिंग करना काफी नहीं है, ये जानकारी होते हुए कर रहा है कि वो जो कर रहा है उसकी वजह से रॉन्गफुल लॉस होगा इस व्यक्ति को, जिसको प्रोटेक्ट करना उसकी जिम्मेदारी है। तो ये जो इमीडिएसी ऑफ रिलेशनशिप है, ये जो एक्सपेक्टेशन है, इसकी वजह से हम हाइटन पनिशमेंट दे रहे हैं सेक्शन 418 के अंदर, और कुछ भी नहीं है। ऐसा नहीं है कि कोई एक्ट बदल जाएगा। चीटिंग इसी माध्यम से होगी कि ये व्यक्ति कोई डिसेप्शन कर रहा होगा फ्रॉडुलेंटली या डिसऑनेस्टली प्रॉपर्टी के डिलीवरी के बारे में, प्रॉपर्टी के रिटेशन के बारे में, या फिर डिसेप्शन कर रहा होगा इंटेंशन के साथ कुछ करवा रहा होगा या कुछ करने से रोक रहा होगा जो वो करता है या फिर नहीं करता, जिसकी वजह से हार्म या डैमेज होगा। सब कुछ वही है। It is just the state of relationship between the two parties की इसकी कानूनी या फिर कॉन्ट्रेक्चुअल बाध्यता थी इसकी प्रोटेक्ट करने की। अब इसका एग्जाम्पल देखो, मानो ये बंदा है, अटॉर्नी है इसका, वकील है इसका, फॉर एग्जाम्पल। कैसा रिश्ता है दोनों के बीच में? कानूनी रूप से भी इसकी बाध्यता है इसकी इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की, और कॉन्ट्रेक्चुअल रूप से भी इसकी बाध्यता है इसके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने की। और अब ये इसके साथ चीटिंग कर दे, चाहे इसके रिलेशन में चाहे इसके रिलेशन में, और ये जानते हुए कर दे कि इस बेचारे का रॉन्गफुल लॉस होगा, ऐसा नुकसान होगा जो इसका नहीं होना चाहिए था, तो ये जो वकील साहब हैं वो 417 के अंदर नहीं, 419 के अंदर जाएँगे। ठीक है। अब कोई बंदा है, रियल एस्टेट एजेंट है, मेरे साथ उसका कॉन्ट्रैक्ट है, मैं उसको पैसे पे करता हूं, वो मेरे को एडवाइस देता है, वो मेरे को रिप्रेजेंट कर रहा है किसी दूसरी पार्टी के सामने, मैं अपना घर बेच रहा हूं और वही दूसरी पार्टी के साथ मिलकर मेरे साथ चीटिंग कर रहा है इस माध्यम से या इस माध्यम से, ये जानते हुए कि मुझको रॉन्गफुल लॉस होगा, तो इसको सजा 417 के अंदर नहीं मिलेगी, इसको सजा 418 के अंदर मिलेगी, जो 3 साल तक की हो सकेगी, क्योंकि ये बाउंड था बाय the contract कि वो मेरे इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेगा, और उसने क्या किया, जस्ट अपोजिट किया। तो यही जो रिलेशनशिप है उसको सीरियस बनाता है, जिसकी वजह से हमारे पास ये अलग सेक्शन है 418। ठीक है, अब मुझे पता है कि आप लोगों को समझ में आ गया है, इसमें कोई इतनी बड़ी बात नहीं थी समझने के लिए।
आप बच्चे मूव करते हैं one of the most important sections of the chapter, और वो है सेक्शन 420। 415 में चीटिंग का कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद, पर्सोनेशन को समझने के बाद और ये 418 के अंदर ये बाउंडेशन को समझने के बाद हम पहुँचते हैं बच्चे सेक्शन 420 पे। सेक्शन 420 भी एक पेकुलियर सर्कमस्टांस ही है चीटिंग के अपराध की। चीटिंग के अपराध की मतलब 415 की। पर यहाँ पे क्या पेकुलरिटीज हैं उन पे आप ध्यान दीजिएगा खासा, क्योंकि यहाँ पे भी आप कंफ्यूज होगे। ठीक है, आप कल को खुद से पढ़ोगे, इनफैक्ट अभी भी पढ़ोगे तो यूल फील द कंफ्यूजन, क्योंकि यहाँ पे भी अच्छी ड्राफ्टिंग नहीं की गई है। ओवरलैप साफ-साफ दिखाई पड़ता है 415 के अंदर और इस 420 के अंदर, पर दोनों के अंदर जो सजा है वो बहुत ऊपर नीचे है, जिसकी वजह से थोड़ा और परेशानी की बात है। वो क्या है मैं आपको समझाऊँगा। पहले समझो कि सेक्शन कह क्या रहा है। यहाँ पे बच्चे क्या हो रहा है कि कोई भी व्यक्ति चीटिंग कर रहा है, और व्हेनेवर आई से दिस कि वो चीटिंग कर रहा है, इधर दिस और दैट, कोई भी बंदा चीटिंग कर रहा है, पर देखो अलग क्या है, वो चीटिंग करके डिसऑनेस्टली, डिसऑनेस्टली तो आपको पता ही चल गया ना, in order to cause wrongful gain wrongful loss, dishonestly induce कर रहा है, डिसऑनेस्टली इंड्यूस कर रहा है किसी भी व्यक्ति को कि वो व्यक्ति जिसके साथ डिसेप्शन हुआ है कि वो डिलीवर करे कोई भी प्रॉपर्टी किसी भी व्यक्ति को, to deliver any property to any person. अभी मैं समझ रहा हूँ आप लोगों के थोड़े से दिमाग में सवाल उठ रहे होंगे, पर रुक जाओ, अभी रुक जाओ। तो यहाँ पे सबसे पहले सेक्शन को पढ़ लो पूरा कि चीटिंग के माध्यम से डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जा रहा है किसी भी व्यक्ति को डिलीवर करने के लिए कोई भी प्रॉपर्टी, या फिर ये नया है, ये नया है, या फिर क्या किया जा रहा है, या फिर चीट किया जा रहा है और डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जा रहा है उसी डिसीव्ड व्यक्ति को जिसके साथ डिसीव हुआ है, डिसेप्शन हुआ है, कि वो क्या करे, कि वो बनाए या बदलाव करे, ऑल्टर करे, या फिर डिस्ट्रॉय करे, नष्ट करे पूरी तरीके से, या किसी भी भाग को, किस चीज के, किसी भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी के। वैल्यूएबल सिक्योरिटी की डेफिनेशन मैंने आपको बताई थी, एनीथिंग दैट हैज वैल्यू, कोई भी ऐसा दस्तावेज, कोई भी डॉक्यूमेंट जिसकी वैल्यू हो सकती है इन टर्म्स ऑफ मनी। तो कोई भी व्यक्ति ऐसा वैल्यूएबल सिक्योरिटी बना रहा है, ऑल्टर कर रहा है या डिस्ट्रॉय कर रहा है, और उसके पीछे वजह क्या है कि किसी ने उसके साथ डिसेप्शन किया है और उसको डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जा रहा है ऐसा करने के लिए। या फिर कोई भी ऐसी चीज, कोई भी ऐसी चीज जो साइंड है या फिर सील्ड है, जिस पे हस्ताक्षर है, जिसको सील किया गया है, जो है तो नहीं, अभी वैल्यूएबल सिक्योरिटी की डेफिनेशन में नहीं गिरेगी, मतलब अभी उसकी वैल्यू नहीं है in the eyes of law, पर जिसको कन्वर्ट किया जा सकता है वैल्यूएबल सिक्योरिटी में। जैसे एक ब्लैंक चेक, ब्लैंक चेक की कोई वैल्यू नहीं है, but you when fill it out क्या हो जाएगा, वैल्यूएबल सिक्योरिटी बन जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया दूसरा, इंड्यूस किया जाना किसी भी व्यक्ति का डिसेप्शन के माध्यम से कि वो डिलीवर कर दे किसी भी प्रॉपर्टी को, या फिर मेक करे, ऑल्टर करे, डिस्ट्रॉय करे किसी भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी को, या फिर किसी भी ऐसी चीज को जो जिसपे हस्ताक्षर है, जो सील्ड है और जिसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है। तो ये जो दोनों सिचुएशंस हैं, डिलीवरी वाली और ये वैल्यूएबल सिक्योरिटी वाली, या ऐसी चीज जिसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है, ये गिरती है सेक्शन 420 के अंदर, सेक्शन 420 के अंदर। और सेक्शन 420 के अंदर गिरने का मतलब आप समझ रहे हो व्हाट इज द कॉन्सिक्वेंस। जो आपको सजा होगी बच्चे वो 7 साल तक की हो सकती है। ये सबसे बड़ा कंसर्न है। जो सजा है वो 7 साल तक की हो सकती है और आप पे फाइन भी लगेगा। तो जहाँ एक तरफ हमने 415 के लिए केवल 1 साल पाया, 416 के लिए हमने 3 साल पाया, 418 के लिए भी हमने 3 साल पाया, पर 420 के लिए 7 साल की सजा और प्लस फाइन है बच्चे। 415 के लिए भी केवल फाइन लगा के छोड़ा जा सकता था, 416 के लिए पर्सोनेशन के लिए भी केवल फाइन लगा के छोड़ा जा सकता था, 418 के लिए भी वही बाउंडेशन वाली सिचुएशन में भी केवल फाइन लगा के छोड़ा जा सकता था, पर यहाँ पे आपका जेल में जाना पक्का है। तो अगर आप इसके पनिशमेंट वाले पार्ट को देखो तो नो डाउट, नो डाउट बच्चे ये बहुत सीरियस है। 7 साल कोई आम पनिशमेंट नहीं है। चीटिंग जैसे अपराध के लिए इतना बड़ा पनिशमेंट देना है भाई, सीरियस मामला है। और आप फिर से चलते हैं वापस कि ये सेक्शन कह क्या रहा है, उसको समझो। इसका मैं आपको चार्ट बना के दिखाता हूं, फिर आप उसको जज करना कि क्या समझ में आ रहा है आप लोगों को। देखो यहाँ पे एक शब्द, पहले ही मैं आपको एक सस्पेंस खोल दे रहा हूं, एक शब्द यहाँ पे मेरे हिसाब से गलत इस्तेमाल किया गया है, वो ये वाला। ये शब्द इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए था, चीटिंग शब्द इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए था, चीट शब्द इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए था, यहाँ पे इस्तेमाल किया जाना चाहिए था शब्द डिसेप्शन।
Whoever decepts and thereby dishonest या whoever causes deception, ऐसा कुछ होना चाहिए था। ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, उसकी भी वजह बताऊंगा। क्योंकि जब आप बोलते हो whoever cheats, तो आप ये मान के चलते हो कि ये एक ऐसी परिस्थिति है जहां पे इसमें से कुछ या इसमें से कुछ हो चुका है। जैसे 418 में था, 418 में भी चीट शब्द इस्तेमाल किया गया है शुरू में ही, पर वहां पे सच में ऐसा रिक्वायर्ड है कि ये वाली परिस्थिति या ये वाली परिस्थिति बन रही हो। केवल फर्क क्या है कि उन दो पार्टीज का रिलेशनशिप ऐसा था कि वो भरोसे का था जिसको तोड़ा गया था, जिसकी वजह से अलग सेक्शन दे रहे थे। 418 के अंदर दोबारा से इनके ऊपर चर्चा नहीं की गई थी कि रिक्वायरमेंट्स क्या होने वाली हैं, कि क्या करना पड़ेगा चीटिंग करने के लिए। It was the relationship. पर सेक्शन 420 के अंदर ऐसा नहीं है। सेक्शन 420 415 से अलग इस वजह से नहीं हो रहा कि रिलेशनशिप अलग है या फिर कोई पर्सोनेशन हो रहा है। 420 अपनी खुद की रिक्वायरमेंट्स स्थापित कर रहा है, अपनी खुद की रिक्वायरमेंट्स बता रहा है। आप देखो, प्रॉपर्टी को डिलीवर करने के बारे में इंड्यूसमेंट करना या फिर वैल्यूएबल सिक्योरिटी को मेक, ऑल्टर या डिस्ट्रॉय करवाना, तो ये अपनी रिक्वायरमेंट्स एस्टेब्लिश कर रहा है कि ऐसा ऐसा होगा तब 420 के अंदर चीटिंग मानेंगे। तो ये अपना एक ऑल्टरनेटिव कॉन्सेप्ट डेवलप कर रहा है। फॉर that reason ये जो चीटिंग लिखा हुआ है ये यहाँ पे बिल्कुल गलत लिखा हुआ है, क्योंकि अगर इस यहाँ पे चीटिंग है तो फिर इस सब का कोई फायदा नहीं है, फिर तो वो डबल बात हो गई ना, एक ही बात को दोबारा दो बार रिपीट कर रहे हो ना कि पहले आप सेक्शन 415 की सारी रिक्वायरमेंट पूरी करो, फिर इसकी सारी रिक्वायरमेंट पूरी करो, ये तो पागलपंती की बात हो जाएगी ना। तो यहाँ पे ये शब्द बिल्कुल गलत है। यहाँ पे लिखा होना चाहिए था हुएवर कॉजेज डिसेप्शन, जो भाषा 415 में इस्तेमाल की गई है, डिसेप्शन से शुरुआत करनी चाहिए थी। इसीलिए जब मैं इसको मैं आपको स्ट्रक्चर बना रहा हूं, जब मैं इसका चार्ट बना रहा हूं, तो मैं अपनी तरफ से डिसेप्शन शब्द ही इस्तेमाल करूंगा, जिससे क्लैरिटी रहे, वरना कोई फायदा नहीं होगा, समझ में आएगा ही नहीं आपको। तो बच्चे 420 के लिए आपको क्या-क्या चाहिए ये देखो। सबसे पहले आपको चाहिए क्या कि डिसेप्शन होना चाहिए। और डिसेप्शन का मतलब वही जो मैंने आपको 415 के अंदर बताया कि एक बंदे ने दूसरे बंदे को मिसरिप्रेजेंट किया है या कंसील किया है फैक्ट्स, उसकी वजह से दूसरा बंदा बेवकूफ बन भी गया है, मतलब उसका डिसेप्शन हो भी गया है। तो सबसे पहले नंबर पे तो हमको यहाँ पे जो लिखा होना चाहिए था वो डिसेप्शन होना चाहिए था। दूसरा, डिसेप्शन किस उद्देश्य से किया जा रहा था? डिसेप्शन का उद्देश्य था कि डिसऑनेस्टली, डिसऑनेस्टली इंड्यूस करना है किसी भी व्यक्ति को। अब बच्चे इंड्यूस शब्द का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति को कुछ करने के लिए प्रेरित करना। एक इंड्यूस शब्द आप सुनोगे, एक फोर्स शब्द सुनोगे। फोर्स थोड़ा ज्यादा कठिन शब्द है, ज्यादा कड़ा शब्द है। फोर्स मतलब होता है जब आप किसी को मजबूर करते हो। इंड्यूस में भी वो एलिमेंट होता है, पर ऐसा नहीं कह सकते कि मैं किसी को मजबूर कर रहा हूं। यहाँ पे कर तो कोई व्यक्ति अपने होशो हवास में रहा है, बट कहीं ना कहीं कुछ परेशानी उसको कहीं ना कहीं मैं प्रेरित कर रहा हूं उस चीज को करने के लिए, वो अपनी खुद उससे इच्छा से नहीं कर रहा। तो बीच की परिस्थिति है, मन मर्जी से करने के और फोर्स से करने के, इसके बीच जो बीच की स्थिति है उसको बोलते हैं हम इंड्यूसमेंट। तो डिसेप्शन है, डिसेप्शन के पीछे डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जा रहा है, और डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जाने का मतलब क्या है? In order to cause wrongful loss और रॉन्गफुल गेन। अब ये जो डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट रेज किया जा रहा है, ये बच्चे दो मामलों में से किसी एक मामले के बारे में हो सकता है। या तो ये जो डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट है ये हो सकता है बच्चे प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में, प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में। This can either be about the delivery of the property, जो डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट है, या फिर ये इंड्यूसमेंट हो सकता है about, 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 uh, creation. Make लिखा हुआ है पर मैं क्रिएशन शब्द का इस्तेमाल करता हूं, आप मेक लिख लेना। About creation, about alteration, about alteration और अबाउट डिस्ट्रॉइंग। किस चीज की? या तो वैल्यूएबल सिक्योरिटी की, ठीक है, वैल्यूएबल सिक्योरिटी की, या फिर ऐसी किसी भी चीज की जो साइंड है या फिर सील्ड है जिसको कन्वर्ट किया जा सकता है, which can be converted into valuable security, which can be, अभी है नहीं वो, जिसको कन्वर्ट किया जा सकता है वैल्यूएबल सिक्योरिटी में। इन दोनों में से अगर कोई भी परिस्थिति बनती है तो सेक्शन 420 का अपराध आता है और आपको सजा 7 साल तक की हो सकती है प्लस फाइन। तो डिसेप्शन होना चाहिए, डिस और डिसेप्शन के पीछे एक डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट होना चाहिए, जो डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट किसी प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में होना चाहिए, या फिर किसी भी वैल्यूएबल सिक्योरिटी या किसी भी साइंड या सील्ड चीज जिसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है उसको बनाने के बारे में, उसमें बदलाव के बारे में, उसको डिस्ट्रॉय करने के बारे में होना चाहिए। देखो बच्चे, मुझे यहाँ से भी कोई परेशानी नहीं है, जैसे मैंने चीटिंग के बदले डिसेप्शन शब्द को इस्तेमाल किया, अब यहाँ पे भी कोई कंफ्यूजन नहीं है। मुझे इससे भी कोई परेशानी नहीं है क्योंकि डिसऑनेस्टली इंड्यूस कर रहे हो तो रॉन्गफुल गेन और रॉन्गफुल लॉस की बात है।
मुझे परेशानी है इस सेगमेंट से, क्योंकि अगर मैं देखूँ डिसेप्शन किया जा रहा है, डिसऑनेस्टली इंड्यूस किया जा रहा है प्रॉपर्टी डिलीवर करने के लिए, ये बात कहीं ना कहीं हम यहाँ पे कवर कर चुके हैं। डिसेप्शन किया जा रहा था, डिसऑनेस्टली क्रिएट किया जा रहा था in order to deliver the property. हाँ, ये था कि डिसेप्शन जरूरी नहीं है डिसऑनेस्टली के थ्रू होता, फ्रॉडेंटली के थ्रू भी हो सकता था, पर था तो वो प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में। तो कहीं ना कहीं आप देखो प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकल बातों में बात देखो, एकेडमिक तो डिफरेंस निकालने पे आऊँ तो पचासों निकाल देंगे और आप भी निकाल सकते हो, ऐसी बात नहीं है, किताबों ने भी निकाल रखे हैं, पर मैं बच्चे बड़ा प्रैक्टिकल आदमी हूँ, प्रैक्टिकली सोचो। प्रैक्टिकली यहाँ पे भी डिसेप्शन है, कोई बंदा बेवकूफ बन रहा है, वहाँ पे भी डिसेप्शन है, यहाँ पे भी डिसऑनेस्टली है, रॉन्गफुल गेन रॉन्गफुल लॉस, वहाँ पे भी डिसऑनेस्टली है, रॉन्गफुल गेन रॉन्गफुल लॉस, वहाँ पे भी डिसेप्शन डिसऑनेस्टली जो है वो प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में है। अब वो चाहे खुद को चाहे किसी को, बच्चे what is important is the delivery of property. ये प्रॉपर्टी डिलीवर हो रही है किसी डिसेप्शन की वजह से, हमारे लिए तो ये इंपॉर्टेंट है ना। वहाँ पे भी यही काम हो रहा है, 420 में भी यही काम हो रहा है। तो कैसे फर्क करोगे जब कोई व्यक्ति सही में डिसेप्शन करेगा, डिसऑनेस्टली करेगा, प्रॉपर्टी की डिलीवरी के रिलेशन में करेगा, तो उसको सजा 415 में दोगे या 420 में दोगे? क्योंकि फर्क बहुत है। कहां वो 415 में केवल एक साल तक की सजा पा सकता है या केवल फाइन से छूट सकता है। कहां 420 के अंदर भाई उसको जेल जाना जाना पक्का है, और वो भी 7 साल तक के लिए। तो बड़ा ही भयानक ओवरलैप है, छोटा मोटा ओवरलैप नहीं है, बड़ा भयानक ओवरलैप है, लैप है जो बड़ी खतरनाक कॉन्सिक्वेंसेस लेके आ सकता है। इससे मुझे कोई परेशानी नहीं है, दिस इज एंटायरली न्यू। ये 420 की अपनी ओरिजिनलिटी है, डिसेप्शन है, डिसऑनेस्ट है, इंड्यूसमेंट है अबाउट वैल्यूएबल सिक्योरिटी और anything that can be converted to valuable security, और काफी कॉम्प्रिहेंसिव है। वैल्यूएबल सिक्योरिटी को बनाने के बारे में, किसी को मैंने, किसी के साथ मैंने धोखाधड़ी की और उसको, अ, इंस्पायर किया कि वो मेरे लिए, मेरे फेवर में कोई वैल्यूएबल सिक्योरिटी क्रिएट करे या फिर ऑल्टर करे या फिर डिस्ट्रॉय करे, हो सकता है उसके फेवर में हो उसको डिस्ट्रॉय कर दे वो, या फिर कोई भी ऐसी चीज जो अभी नहीं है, जैसे मैंने आपको ब्लैंक चेक का एग्जांपल दिया, उसको, उसमें अगर वो सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी करता है, it can be converted into valuable security. So again, तो इसमें कोई परेशानी नहीं है, this is all good and well. यहाँ पे थोड़ी सी दिक्कत है जिसको हमको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, ठीक है। पर एज अ लॉ स्टूडेंट मुझे नहीं लगता कि हमको इतना इसमें घुसना चाहिए, इतना रिक्वायर्ड भी नहीं है। जब भी एग्जाम में आप 420 को लिखोगे, this is the structure that you are going to draw. आपको कोई जरूरी नहीं है इस ओवरलैप को ज्यादा डिस्कस करने की, क्योंकि आप उसको कितने अच्छे से समझा पाओगे एग्जामिनर को, वो भी एक बड़ा क्वेश्चन है, और ऐसी चीज में मत जाओ जिसमें हो सकता है कि आपका टाइम खराब हो जाए। तो ये स्ट्रक्चर याद कर लो 420 के लिए। डिसेप्शन होना चाहिए।
डिसऑनेस्टली होना चाहिए, इंड्यूसमेंट होना चाहिए, either about this delivery of property to any person और about the valuable security और anything that can be converted to valuable security, उसका क्रिएशन, उसका ऑल्टरेशन, उसका डिस्ट्रॉयशन। अगर ऐसा है तो जो पनिशमेंट है it can extend up to 7 years और साथ के साथ फाइन भी लगता है। ठीक है, so with this we are officially done with the concept of cheating. Very important, short note तो बच्चे आता ही रहता है एंड कुछ बड़ी बात नहीं है अगर लॉन्ग क्वेश्चन भी आ जाए। तो आप मुझे सबसे पहले तो बताओ कि इस सेशन में जो हमने दो सेक्शंस पढ़े, सेक्शन 418 और सेक्शन 420, क्या उसके बारे में पूरी क्लैरिटी है? कहीं पे कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं है? पहले तो मेरे को इस बात में सुनिश्चित कर, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है? दिमाग में ऐसा लग रहा है कि कॉन्फिडेंस है, बात समझ में आ जाएगी, लिख लोगे, उसको एक्सप्रेस कर लोगे? ठीक है। अब देखो मैं हल्का सा कंक्लूड कर देता हूँ क्योंकि दो क्लासेस में डिवाइड हो गया हमारा डिस्कशन, तो हल्का सा कंक्लूड कर लेता हूँ कि चीटिंग की सिचुएशन में what are the points, uh, that we need to, uh, uh, cover यहाँ पर। देखो सेक्शन 415 is the definition of the concept of cheating, कि चीटिंग होती क्या है। उसके लिए आपको दो रास्ते चुनने पड़ेंगे, चीटिंग करने के दो रास्ते हैं, जहाँ एक तरफ डिसेप्शन है, डिसेप्शन के साथ फ्रॉडुलेंट या फिर डिसऑनेस्ट इंटेंशन है, और वो फ्रॉडुलेंट या डिसऑनेस्ट इंटेंशन इंड्यूस कर रही है आपको, किस बारे में इंड्यूस कर रही है? प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में या प्रॉपर्टी की रिटेंशन के बारे में। ठीक है, ये सेक्शन 415 है। इसका दूसरा तरीका क्या है चीटिंग करने का? दूसरा तरीका क्या है? वहाँ पे भी डिसेप्शन है, वो डिसेप्शन इंटेंशनल है, जरूरी नहीं है डिसऑनेस्ट हो, फ्रॉडुलेंट हो, इंटेंशनल है। वो किस बारे में है कि कुछ करवा रहे हैं आपसे या कुछ करने से रोक रहे हैं, जो आप नहीं करते या फिर करते, उस डिसेप्शन की एब्सेंस में, और उस करने की या ना करने की वजह से आपको हार्म हो रही है। ठीक है, आपकी बॉडी को, आपके माइंड को, आपकी रेपुटेशन को, आपकी प्रॉपर्टी को, इन दोनों ही माध्यमों से हम बोलते हैं कि चीटिंग हुई है। इसका पनिशमेंट 417 के अंदर आपको मिलता है, जो पनिशमेंट एक साल तक का हो सकता है, या फिर फाइन, या फिर दोनों। ये था बच्चे चीटिंग का कॉन्सेप्ट, बेसिक कॉन्सेप्ट। जब भी आपका आंसर शुरू होगा इससे शुरू होगा, इसको उठा के साइड में रख दो, we are done with it. फिर आते हैं पहले स्पेशल सर्कमस्टांस से। पहला स्पेशल सर्कमस्टांस है चीटिंग बाय पर्सोनेशन। इसकी डेफिनेशन आपको मिलती है सेक्शन 416 के अंदर। तो पहले तो प्रिज्यूम करके चलना है कि चीटिंग है, कि जो हमने रिक्वायरमेंट्स पढ़ी 415 के अंदर वो सारी पूरी हो रही है, चाहे वो पहली वाली स्थिति हो प्रॉपर्टी वाली, चाहे वो दूसरी वाली हो एक्ट वाली हो।
बस फर्क क्या है 416 में कि ये जो चीट, जो डिसेप्शन कर रहे हैं ना, डिसेप्शन तो दोनों जगह कॉमन था, प्रॉपर्टी वाले में भी और एक्ट वाले में भी। जो वो डिसेप्शन था उसको करने का एक स्पेसिफिक तरीका है। वैसे तो डिसेप्शन करने के हजारों तरीके हैं, आप झूठ बोल दो, आप कंसील कर लो कोई चीज, हजारों तरीके हैं। वहां पे डिसेप्शन करने का एक स्पेसिफिक तरीका बताया है, दैट इज पर्सोनेशन। और पर्सोनेशन का कौन-, मैंने कैसे समझाया आपको? When a particular person ad-, person adopts the personality of another. जब मैं अपना दोस्त बन के अपने आप को डॉक्टर की तरह रिप्रेजेंट कर रहा हूं कि मैं हूं विजय जो डॉक्टर हूं, getting my point, this is personation. अगर किसी पर्सोनेशन के माध्यम से मैं किसी के साथ वही काम कर रहा हूं जो मैंने 415 के अंदर पढ़े, तो मेरे को सजा कहां मिलेगी बच्चे? मेरे को सजा मिलेगी 419 में। तो 416 इज रिलेटेड टू 419, और जो सजा है बढ़ जाएगी क्योंकि पर्सोनेशन है, 3 साल तक की सजा या फिर फाइन या फिर दोनों। ये खास बात है पर्सोनेशन की। फिर जो अगला स्पेसिफिक सर्कमस्टांस है वो आता है 418 के अंदर। यहां पे भी चीटिंग है, मतलब सेक्शन 415 का प्रॉपर्टी वाला सिचुएशन या फिर एक्ट वाला सिचुएशन बन रहा है। बस अलग क्या है, यहां पे जो चीटिंग करने वाला बंदा है और जिसके साथ चीटिंग हो रही है, जिसके साथ डिसेप्शन हो रहा है, उनका संबंध इंपॉर्टेंट है। यहां पे चीटिंग करने वाला बंदा बाउंड है either by law और by contract to protect the interest of the person, उसी बंदे का जिसके साथ वो चीटिंग कर रहा है। और वो ये जो चीटिंग कर रहा है, ये जो डिसेप्शन कर रहा है, वो इस जानकारी के साथ कर रहा है, इस नॉलेज के साथ कर रहा है कि रॉन्गफुल लॉस हो जाएगा उसी बंदे को, इसके बाद भी वो कर रहा है। तो यहां पर उसको सजा 418 के अंदर ही पनिशमेंट प्रोवाइड की गई है, उसमें डेफिनेशन भी है, उसमें पनिशमेंट भी है, और 3 साल तक का हो सकता है उसी की तरह पर्सोनेशन की तरह, या फिर फाइन या फिर दोनों। वहां पे जो रिलेशनशिप था पार्टी का उसने पनिशमेंट बढ़ाई, और 416 में क्या क्या डिसेप्शन का जो तरीका था उसने पनिशमेंट बढ़ाई। आखिरी में आते हैं 420 पे, जिसमें सबसे हाइटेंड पनिशमेंट है, up to 7 years, up to 7 years plus fine, plus fine, fine is not alternative, plus fine, imprisonment भी फाइन भी। 420 के अंदर भी दो तरीके से आप गिर सकते हो। 420 में आपको डिसेप्शन चाहिए, 420 में आपको डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट चाहिए, मतलब डिसऑनेस्ट इंटेंशन चाहिए जिसके थ्रू आप, अ, इंड्यूस कर रहे हो। ये दोनों कॉमन है, दोनों तरीकों में ये कॉमन रहेगा, ठीक है, डिसेप्शन और डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट। अब इसके बाद दो माध्यम है आपके पास, ये जो इंटेंशन है, ये जो आपका डिसेप्शन है और डिसऑनेस्ट इंड्यूसमेंट है, ये या तो किसी प्रॉपर्टी की डिलीवरी के बारे में हो, या फिर ये जो, अ, डिसेप्शन है और ये जो आपका, अ, इंड्यूसमेंट है डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ, ये किसी वैल्यूएबल सिक्योरिटी के रिलेशन में हो या किसी भी ऐसे दस्तावेज के रिलेशन में हो जिसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है अगर वो सील्ड है या फिर साइंड है।
और ये उस वैल्यूएबल सिक्योरिटी या उस चीज जिसको वैल्यूएबल सिक्योरिटी में कन्वर्ट किया जा सकता है उसके क्रिएशन के बारे में हो सकती है, उसके ऑल्टरेशन के बारे में हो सकती है, या उसको डिस्ट्रॉय करने के बारे में होती है। तीनों पर्सपेक्टिव कवर होते हैं। तो ये दोनों माध्यम, इन दोनों में से कोई भी एक रास्ते पे आप चलोगे तो आप सेक्शन 420 की रिक्वायरमेंट पूरी करोगे। जहाँ तक पहली वाली परिस्थिति प्रॉपर्टी की डिलीवर करने वाली परिस्थिति है, वो जैसा मैंने आपको बताया हल्का सा ओवरलैप करती है 415 के अंदर, पर उसके बारे में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, वो आपकी एक एडिशनल नॉलेज है जिसको आप अपने पास रखोगे तो आपकी अंडरस्टैंडिंग अच्छी रहेगी। बट अगर हम 420 को देखें तो it is, it can either be by way of क्या क्या चाहिए हमको, डिसेप्शन पक्का चाहिए और हमको, अ, क्या कहते हैं डिसऑनेस्ट इंटेंशन पक्का चाहिए इंड्यूसमेंट के माध्यम से। फिर it can be either about delivery of property और दूसरा वैल्यूएबल सिक्योरिटी का रिलेशन। अगर इन दोनों में से कोई भी पर्सपेक्टिव बन रहा है तो आपको जो इंप्रिजनमेंट मिलेगा, मिलेगा बच्चे वो 7 साल तक का हो सकता है। It can be extend up to 7 years plus fine. ठीक है, तो ये कहानी है बच्चे 415, 417, 416, 419, 418, 420, चीटिंग का concept. Now we are officially done with it. हाँ, रिटेन के बारे में जब हम बात करते हैं, ऑब्वियसली जब पोजेशन पहले से है और हम उस प्रॉपर्टी के रिटेंशन के बारे में सोच रहे हो तो consent, we need the permission ना। अब जैसे मैं पहले से किराएदार हूँ और मैं उसको उल्लू बना रहा हूँ कि मैं उस कंसेंट उसको कंटिन्यू कर सकूँ अपने, अपने पोजेशन को, अपने रिटेंशन को, तो why don't, why can't we use the term consent, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मुझे को आप ये सब लोग बताओ कि यहाँ पर सेक्शन 415 से लेके 420 तक कहीं पे कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई भी बात, एनीथिंग दैट इज कॉन्सेप्चुअल जो आपको नहीं समझ में आई? सभी बच्चे एक बार मेरे को बताएँगे, are we all clear about this? सभी एक एक बच्चा ऑल क्लियर, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई डाउट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो मैं अपनी तरफ से हो सकता हूँ satisfy that we are done with this. चलो इसी के साथ थैंक यू सो मच बच्चे। अब हमारा कल से समर ब्रेक शुरू हो रहा है, मेरा है वैसे ही समर ब्रेक, आपका नहीं है। This is to cover up the classes. I am telling you बच्चे, you are not gonna get this opportunity again. Sunday से लेके अगले संडे तक का आपके पास टाइम है। Whatever pendency you have in whatever subject, बच्चे उसको फिनिश कर लेना। मैं आपको मिलूँगा नेक्स्ट वीक और हम अपने इसी लेक्चर सीरीज को, अपने इसी सेशंस को कंटिन्यू रखेंगे और उम्मीद है कि आप तब तक मेरे बराबर आ गए होगे, अगर पीछे रह गए हो तो। ठीक है, चलो बाय बाय, हैप्पी हॉलीडेज मेरे लिए। Thank you so much, good night.